मेरे पापा कहते थे कि नहीं, लोग क्या कहेंगे कि लड़की से गवा रहा है। जब मैं छोटी थी, कार्यक्रम करने जाती थी तो लोग काफ़ी देर तक मुझे बैठा करके रखते थे कि भाई ये तो छोटी है, अभी जो बड़े आर्टिस्ट हैं वो गा लें। जब सारे लोग चले जाते थे, टेबल कुर्सी वाले लोग थे, उन लोगों को चार दस लोग जो रहते थे उनको सुनाती थी मैं गाना। कई जगह पे ऐसा हुआ कि पेमेंट भी नहीं दिया उन्होंने। लोग मुझे ताना देते थे, इसकी शादी थोड़ी होगी, ये तो गाने बजाने में उतर गई, अब इसका कोई इज्जत थोड़ी है। सुंदर सुभूमि भैया भारत के देशवा से, मोरे प्राण बसे हिम खोहरे बटोहिया, मोरे प्राण बसे हिम खोहरे बटोहिया। नमस्कार, मैं chandan tiwari, josh talks Bihar से। मैं मूल रूप से आरा की रहने वाली हूँ। आरा आरा से करीब 25-30 किलोमीटर दूर एक गांव है जो कि तरारी थाना में आता है, बड़का गांव, वहीं की निवासी हूँ। लेकिन मेरी पढ़ाई लिखाई जो हुई है वो झारखंड से हुई है, बोकारो। पापा सर्विस करते थे तो हम सभी चले आए बोकारो, झारखंड में। वहाँ से मेरी जर्नी शुरू हुई, पढ़ाई लिखाई शुरू हुआ। उसके बाद म्यूज़िक में चूँकि मैं बचपन से गाने बजाने में बड़ा मन लगता था मेरा, पढ़ाई लिखाई सब वहीं से हुई और माँ को गाते हुए सुनती थी। नानी भी मेरी गाया करती थी और नानी से भजन, शादियों के गीत, बहुत सारे ऐसे विधाओं के जो गीत हैं वो सुनती थी, बड़ा अच्छा लगता था मुझे। उसके बाद मम्मी गाया गाती थी नानी से, चूँकि उनको विरासत में मिली थी, मुझे बहुत अच्छा लगता था। मम्मी जब गाती थी, लोरी सुनाती थी, मैं छोटी थी उस समय, थोड़ा बहुत अच्छा भी लगता था और मुझे गाने का भी मन करने लगा जब मम्मी को सुनती थी। तो मम्मी मंदिर में लेके जाया करती थी, वहाँ पे आ, मम्मी भजन गाती थी तो मैं बड़े शांति से सुनती थी और मम्मी हारमोनियम भी बजा करके गाती थी और भी अच्छा लगता था उन्हें, बहुत मज़ा आता था मुझे सुनने में उनको। चूँकि मम्मी देखती थी कि इसको बड़ा मन लगता है म्यूज़िक में, आ, बहुत चाव से सुनती है, फिर वो मुझे संगीत की तालीम देना शुरू की। आदरणीय स्वर्गीय शिव प्रसाद पांडे जी जो कि पटना फतुहा के रहने वाले थे, वो आते थे हमें सिखाने के लिए। पंद्रह दिन वो रहते थे वहीं झारखंड में, फिर पंद्रह दिन अपने पटना में रहते थे। वहाँ से शुरू हुआ मेरा क्लासिकल म्यूज़िक का सफ़र। मुझे ज़्यादा झुकाव जो है ना वो भोजपुर भोजपुरी गीतों के प्रति, संस्कार गीतों के प्रति, शादी ब्याह के गीतों के प्रति, फोक गीतों के प्रति आने लगा। सबसे पहला जो मेरा स्टेज था वो मेरे पापा जिस कंपनी में जॉब करते थे वहाँ छत्तीस महीने की तनख्वाह बंद थी और वहाँ पे स्ट्राइक हुआ था। करीब दो हज़ार पच्चीस सौ करीब लोग वहाँ पे इकट्ठे हुए थे, सारे वर्कर्स ही थे। वहाँ पे जब लोगों ने कहा, एक माइक नॉर्मल जो माइक होती है भाषण वाली, वो माइक थी, और वहाँ पे आ, सारे लोग भाषण वगैरह दे रहे थे, तो मैंने एक गाना वहाँ गुनगुनाया था। वो गाना था, रोआ टूटी है गरीब के तो पड़बे करी, कहीं बिजली गिरी कहीं जलबे करी। काफ़ी लोगों ने सराहा, जितने वहाँ लोग थे तमाम लोग, सभी आकर के मुझे गोद में उठा लिए। मुझे बहुत अच्छा लगा। लेकिन पापा वहाँ ले जाने के लिए तैयार भी नहीं थे, क्योंकि घर में ये तो वहाँ जाने के बाद ये बातें हैं। उससे पहले मेरे पापा कहते थे कि नहीं, लोग क्या कहेंगे कि लड़की से गवा रहा है। वही मेंटलिटी, क्योंकि हमारे घर में एकदम मैं बिल्कुल लोअर क्लास से थी और किसानी थी, और बाबा का जो मेंटलिटी था वो कहीं ना कहीं मेरे पापा में भी था। लेकिन मम्मी, बहुत मम्मी का ज़ोर था। मम्मी कहती थी कि नहीं तुम, आप ले करके इसको तो जाओ पहले, और ठीक है नहीं गाएगी ये। अब मैं मैं बहुत डर गई थी, मैं बहुत डर गई थी कि मैं कैसे गाऊंगी इतने लोगों के बीच में। वो मेरा मेरा पहला स्टेज था। जब गई तो वहाँ गाया और उनका जो इतना प्यार मिला ना, वो मेरे जीवन का सबसे सुखद पल है। आज भी मैं वो याद करती हूँ तो बड़ा अच्छा लगता है, और वही जो पल था उसे मैं याद रखती हूँ ताकि मुझे आगे बढ़ने में वो शक्ति मिले। एक बार की बात है, जब मैं छोटी थी, कार्यक्रम करने जाती थी, बहुत सारे ऐसे आर्टिस्ट थे जो बड़े आर्टिस्ट थे। मैं तो छोटी थी, छोटे से ही गाना शुरू की थी, चार पाँच साल की उम्र से। तो जब मैं जाती थी तो लोग काफ़ी देर तक मुझे बैठा करके रखते थे कि भाई ये तो छोटी है, अभी जो बड़े जो आर्टिस्ट हैं वो गा लें। जब सारे लोग चले जाते थे, जो टेबल कुर्सी वाले लोग थे, जिनका भाई कालीन था, जिनका टेंट था, जिनका साउंड बॉक्स लगा हुआ था, वो सारे लोग बैठे रहते थे कि भाई ये हटेगा सब लोग तब तो हम लेके जाएंगे ना। उन लोगों को चार दस लोग जो रहते थे उनको सुनाती थी मैं गाना। फिर भी मैं हार नहीं मानी। मुझे लगा कि ठीक है ना, दस ही लोग सुन रहे हैं, आज दस सुनेंगे, कल पचास सुनेंगे, परसों सौ सुनेंगे, फिर तो सुनते ही रहेंगे। जब मैं शो करने जाती थी तो एक तो बहुत देर तक लोग बैठा बैठा के रखते थे, और यहाँ तक कि मुझे कई जगह पे ऐसा हुआ कि पेमेंट भी नहीं दिया उन्होंने। तो ये मुझे बड़ा बुरा लगता था, और मुझे लगता था कि नहीं, जब इस तरह के लोग कर रहे हैं, किसी के साथ भी ऐसा नहीं करना चाहिए, चाहे मैं हूँ या कोई और हो। भाई वो मेहनत कर रहा है ना, उसको तो उसके मेहनत आना तो चाहिए ना। मैं काम अपना शुरू करते रही फोक गीतों का। बहुत सारे ऐसे जो गुम हुए कवियों कवि थे, उनके गीतों को गाना, उनके गीतों को ढूंढना, उन गीतों को तलाशना शुरू की।
ऐसे ऐसे गीत मिले मुझे जो मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसे गीत मुझे मिलेंगे। मैं बटोहिया गाई, बाबू रघुवीर नारायण की रचना। मैं सोहर गाई, बाबू महादेव सिंह का। मैं रसूल मियाँ के राम को गाई, कमाल का गीत था वो। और ऐसे ऐसे बहुत सारे मास्टर अजीज का गीत मिला मुझे, विश्वनाथ सैदा का मिला, भोलानाथ गहमरी का मिला। बहुत सारे ऐसे कलाकार हैं जिनको लोग जानते नहीं थे। ऐसे ऐसे लोगों का गीत मिला और मैं गाना शुरू की। एक शो आया उस समय, आ, सुर संग्राम का टीवी शो था वो, जब 2009 के करीब बात है ये। और वहाँ पे जब आ, मैं गई, सिलेक्शन हुआ, उसके बाद टीवी में आ, आई। पहले एक दो एपिसोड के बाद आ, मैं एलिमिनेट हो गई। तो मुझे लगा कि नहीं, आ, शायद हो सकता है कि मुझ में कोई कमी है या कुछ अच्छा होना है, इस वजह से कुछ ईश्वर ने अच्छा ही सोचा होगा मेरे लिए, कुछ आगे मेरा रास्ता कुछ था। तो फिर मैं वहाँ से चली। उसके बाद मैं एक फिर दोबारा शो आया, टीवी शो ज़िला टॉप करके, महुआ का ही था। उसमें काफ़ी सारे पार्टिसिपेंट थे। आ, कोई आ, जमशेदपुर का था, वो ज़िला टॉप करके ही था, ज़िला अपने ज़िला को रिप्रेजेंट करना था। तो मैं अपने बोकारो ज़िले से, झारखंड से मैं पार्टिसिपेट की, सेकंड रनर अप हुई। लेकिन मुझे लगा कहीं ना कहीं आ, ये जब तक टीवी शो है, चल रहा है, तभी तक आप आ, लोगों के बीच, अपने श्रोताओं के बीच, आ, लोगों के मन में, दिमाग में आप बैठे रहते हो। वहाँ कोई स्कोप मुझे नहीं दिखाई दिया। फिर वहाँ से चली। मेरे मन की आवाज़ ने मुझे कहा कि तुम्हारे लिए ये सही नहीं है मुंबई रहना। जब फोक गीत गा रही हो, जब फोक में कुछ आ, अपना कुछ करना है, आगे बढ़ना है, तो तुम्हें बिहार में ही रह करके कुछ करना होगा, कुछ अलग करना होगा। फिर मैं वहाँ से चली, अपने बिहार आई। वहाँ से मेरा म्यूज़िक का, फोक का जो आ, आ, रास्ता था वो शुरू हुआ। पूरबिया तान नाम से एक सीरीज़ निकाली। उस समय चूँकि म्यूज़िक का जो दौर था वो बिल्कुल अलग था, बहुत वल्गैरिटी थी भोजपुरी को लेकर के, Bhojpuri music को लेकर के, काफ़ी बहुत ज़्यादा, मतलब आप उस तरह के अगर गाने नहीं गाते हो तो आप पॉपुलर नहीं हो। मुझे लगा कि मैं एक रिस्क ही ले रही हूँ कि मुझे करना है लेकिन बिल्कुल अलग है। ये तो भाई एकदम रास्ता अलग है। वल्गैरिटी है, इतने सारे सिंगर्स हैं, पता नहीं मेरा गाना कोई सुनेगा भी या नहीं सुनेगा, लेकिन मैं रिस्क ली और गाना शुरू की। महेंद्र मिश्र भिखारी ठाकुर के गाने से अपने करियर की शुरुआत की, पुरबिया तान नाम सीरीज़ से, कि जब मैं गा रही थी, जब मेरा गाना शुरुआत हुआ था तो उस समय काफ़ी दिक्कतें आई एक लड़की होने के नाते। नॉर्मली सभी लोग जो हैं बहुत कहते हैं मेरे घर में म्यूज़िक दूर दूर तक म्यूज़िक का कोई नाता नहीं था। मेरे बाबा आजी जो थे वो बहुत मतलब मैं गरीब परिवार से थी, बहुत अच्छे परिवार से नहीं थी, मिडिल क्लास भी नहीं थी। बाबा पूजा करवाते थे और हमारा पंडिताओं वाला ये था, किसानी थे। वहाँ से शुरू हुआ हमारा सफ़र। जब गाना बजाना शुरू किया तो अगल बगल के लोग कहने लगे, भाई लड़की की कमाई खाएगा क्या, लड़की को आगे बढ़ा रहा है, इसके बलबूते पे ये जो घर चलाएगा, वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं जो सुननी पड़ती है। एक लड़की के जीवन में हमेशा कोई ना कोई कठिनाई, कोई ना कोई आ, समाज का ताना बाना, अगल बगल के लोग, आप जितना आगे बढ़ोगे वो आपकी टांग खींचेंगे ही खींचेंगे। बहुत मुश्किलों के बाद मैं आ, सारे लोगों की बातें सुनती थी, लेकिन कोई रिएक्शन नहीं देती थी, क्योंकि मुझे मन लगता था इन सभी चीज़ों में, गाने में, तो मुझे सुनना ही नहीं था किसी की बात को। जो लोग मुझे ताना देते थे, कहते थे कि कैसी ये अब इसका इसकी, इसकी शादी थोड़ी होगी, ये तो गाने बजाने में उतर गई, अब इसका कोई इज्जत थोड़ी है, ऐसे ऐसे लोग कहते थे, कमेंट पास करते थे। वही लोग आज अपनी लड़कियों को डांस क्लास सिखाते हैं, म्यूज़िक सिखाते हैं, बजाना सिखाते हैं। हम गर्मियों की छुट्टी में गांव अक्सर जाया करते थे। उस समय जब भी जाते थे तो यही सुनते थे, आजी बाबा हमेशा बोलते थे कि भाई लड़की अब सियान हो गई है, शादी कर दो। जबकि मेरी उम्र चौदह पंद्रह साल थी, मैट्रिक भी नहीं की दिया था मैंने। उस समय ऐसा सुनने को मिलता था तो बड़ा गुस्सा आता था कि ये लोग तो अपना लाइफ बर्बाद किए ही किए, मेरा भी करने वाले हैं। मम्मी कहती थी कि नहीं, जो मेरे साथ हुआ है वो अपनी बेटी के साथ नहीं करेंगे, कम उम्र में क्यों शादी करना यार, इसको तो और आगे जाना है। लेकिन जब हम वहाँ से गांव से जब चले, घर आए, पापा का भी वही मेंटलिटी था उस समय। बाद में पापा ने बहुत सपोर्ट किया, लेकिन उस समय चूँकि हमारी जॉइंट फैमिली थी, एकल परिवार था नहीं, तो सबकी बातें को सुनना था पापा को। पापा हमारी सर्विस में थे, तो जब भी जाते थे तो यही बातें सुनते थे। बहुत मुश्किल हुआ वहाँ अपना एक अलग से उन लोगों का सुनते हुए अपना एक अलग करियर बनाना बहुत मुश्किल होता है। आज भी बहुत मुश्किल है एक लड़की को समाज में खुली हवा में सांस लेना बड़ा मुश्किल होता है। हर जगह पे, हर कदम कदम पे आपके पीछे लोग हैं, ये क्यों कर रही है, ऐसा क्यों कर रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए था, ऐसा करना चाहिए था। बहुत सारी बातें सुननी पड़ती है। लेकिन मैं कभी भी ध्यान ही नहीं दी उस ऐसी बातों पर। और मम्मी का सपोर्ट रहा, मम्मी ने काफ़ी सपोर्ट किया मुझे। उनके सपोर्ट की वजह से आज मैं chandan tiwari हूँ। बिहार सरकार ने विंध्यवासिनी अवार्ड से नवाजा मुझे फोक गायकी के लिए। युवा पुरस्कार दिया भारत सरकार ने मुझे। तो उन्होंने कुछ ना कुछ तो देखा होगा मुझ में, कोई तो टैलेंट उन्हें दिखाई दिया होगा। लेकिन आप अ, कहते हैं ना कि जब आप कोई भी अ, सम्मान से सम्मानित होते हैं तो जिम्मेवारियां भी उतनी ही बढ़ जाती है। तो कोशिश मेरी यही रहती है कि अपने समाज को मैं अच्छी चीज़ें परोसूं, अच्छी चीज़ों को सुनाऊं, ताकि हमारा समाज जो है वो हम पे, हमें जो सम्मान मिला है उस पे गर्व करे। बिहार की लड़कियों को मैं यही कहना चाहूँगी कि संघर्ष करते रहना चाहिए। लोगों का क्या है, लोग तो कहते रहते हैं कि ये तो आगे बढ़ रही है भाई, देखो क्या है कैसे है। ध्यान ही नहीं देना चाहिए, अपना काम करते रहो, आगे बढ़ते रहो। धन्यवाद।
तोरा सबके अगर ऐसा लग रहा हो कि josh Talks Bihar जमीनी स्तर के कहानी, किस्सा और लोग सबके जीवन यात्रा अगर दिखा रहा है तो एकरा सब्सक्राइब करू, लाइक करू आ वीडियो शेयर करैत रहू।